कि अच्छों मैं देख रहे हैं सवीन के हमारे यास पास एक दम कोई नजर आते हैं जिसके रेडर होती है पानी आरहा हूँ दो इक गर के अंधर हम देख रहे हो ते रहे हैं तो एक शक्स अगर बाहर से फ़ोनेखेशन घर में लेकर आ रहा है तो फुरे घर में फेल रहा है बच्चों में देखा कि कर लेकर आया प्र फूरे घर रहोता है लेकिन क्या है सिर्फ आशोबे चश्म है या और इंफेक्शन भी आज़र है इस हम बात करेंगे हमें जॉइन किया है डॉक्टर इनामने आई किया स्वेख्ट आफ झाल अंक और नामने अशोबे चश्म है उसने वहारे चोने दो हमें झाल एक्यियों और वन आफ्र दी अधर बाट यह जो रैड आए है रैड आए जो हम कहते हैं जिसे हम आशूबे चेश्म कहा रहे होते हैं आशूबे चेश्म तो इसलफ है लेकिन आंखों के लाल होने के और बहुत सारे कॉज़ेज़ें अच्छा वन आफ देम आज कल के सीजन में मुस्ट प तो इंफेक्शन बहुत सारी तरह की होते हैं बैक्टियर इंफेक्शन इंफेक्शन भी होते हैं फंगल भी होते हैं और यह बहुत सारी चीज़ों के इंफेक्शन होते हैं फिर आंख लाल होने के वज़ा एक अलर्जी फिनामेना भी होता है कि प्रेशिंस की आंख में अलर नर्जी का सीजन है उच्छोली ऑन वर्स की बात करते हैं तो आशूब ज्यादा हो जाते हैं इसमें और यह वारिल इंफेक्शन है जैसे बाकी वारिल इंफेक्शन होते हैं कि एक से दूसरे को लगने शुरू हो जाते हैं इसी तरह से यह इंफेक्शन भी एक से दूसरे को लगने शुरू हो जाते हैं इसमें सिर्फ यह कि आंकों के इंफेक्शन क पहल रहे हैं तो वो ड्रॉपलेट से भी इंफेक्शन कॉफ किया आपने ड्रॉपलेट इंफेक्शन और फिर आंख में चला जाए यह भी एक मोड ऑफ स्प्राइडिस का हो सकते हैं यह नॉर्मल वाइरल इंफेक्शन की आप बात करें या आशूबे चेश्रम में भी सिंटम इंफेक्शन की मतच कर आप जाएं भी गला खराब भी पीट खराब भी और मिलीज यह आपे he podमूर रिफे में चाहए रहर दू उर्मल स्वेलिवर्ट वैया कि मुख्लिफ में ऐंज मॉर्म यह नुचेजदे करस्दृ कि अबें नाफियर हो को बच्चों वाएंनो करदे ह तो उनमें ज्यादा इसकी सिम्टम्स होते हैं क्यों वारल इंफेक्शन इन जेनरल आपके जो बॉड़ी है वो उसके अंदर पूवत मुदाफित है इम्मुनिटी जिसे हम कहते हैं वो इम्मुनिटी इसको अवरकम करती है वेहले बेखुल सही जिन लोगों की इम्मुनिटी अच्छी है वो जल्दी उवरकम करें जिसकी इम्यूनिटी कंप्रमाइज़ होगे उसमें सेरे सिम्टम नोगे एक कॉलर भी रॉक्ट सब जन्योट से है या से असलाम लेकूम जी क्या पूछना चाहेंगे अच्छी आखों का फैंक्षन है यह इसके बारे मुणिन है जी पानी बहुत आता खारिश होती है उगो पीछ लाल भी है आँके लाल पहले दो दिन थी अब कुछ टीक है टूप डाली है तो फिर भी दर दर्द होता है अच्छ आँक में दर्द पानी का आना खारिश होना जलन होना मुझे इनकी पूरी बात समझ यह शायद रुनका के दो दिन से यह प्राब्रम है अब लाल तो नहीं है लेकि पानी भी आ रहा है और खारिश भी हो रही है अब यह टीपिकल एक आशुबर चिशम की हिस्ट्र अच्छ भी है यह आप दिन से पूछे हैं तो शायद यह भी पताएं कि पहले मेरे घर में बच्छे को था या किसी और को था उसे मेरी आंग खराब हुई और जैनरली पहले एक आंग खराब थी फिर दूसरी आंग खराब हो गई तो यह इस तरह से इसकी हिस्ट्री चल रह इसका मतलब वारे शायद हो रहा है इंको एतियाद करनी चाहिए घर के जो बाकी लोग हैं उनसे अपने आपको कोशिश करें अपने बिसदर कि किसी के आंख पर देख लेने से भी आंखों से आंखे मिलाने से भी अशुवर्ट चैश्म हो जाता है यह वेरी कि आप एक आदमी है जिसके आंखे लाल है उसने वो शाथ को हाथ लगा लिया और आपने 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 आंखों को हाथ लगा लगाया तो इसका असान सी बात यह है कि जब इस तरह की सूरते हाल हो घर में किसी को इन्फेक्शन हो जाता है तो उसका एक तो जैसे मैंने बताया चीज़ें उसकी अलग कर दें तो तो जो थाचीज़ें बताया वो खुद भी इतियात करें? और अगर आपने आंखों को हाथ लगाया उसके बाद आप हाथों को दोलें, जैसे किसी ड्रॉप आँट में ड्लें के बाद आप हाथों को आपने ड्रॉप डालें गाया ये अदिए इसके आपने बाद धॐसे इचिंग बहुत ज़यदा इसमें होती है, लोगों खारिश बहुत ज़यदा पेशिन्स को होती है, तो हमें को ड्रॉप्स देनी के ज़ूर्ट पड़ती है, जो कि इचिंग को कम कर सकें, एंटी एलर्जिक, एंटी एलर्जिक जब आप जाएंगे आपकी आंग की कंडिशन द इसलाम लेकुम जी, क्या केना चाहेंगे? जो ड्रॉप्स दिक कर देतें, ये आँखों के लिए स्ट्यूरैड है. अच्छा ठीक ही, क्या ये दुरस्त बात है? ये आँखों के लिए क्या है? एक तो जो बहुत important है, मैं बहुत दफार लोगों से कहता हूँ, आप जो protected glasses आते हैं, वो लाजमी पहनने चाहिए, कोई government को ऐसा rule बना देना चाहिए, कि without glasses जो बना काम करें, उसको मतलब they should be some punishment, because हमापस इतने patients आते हैं, यंग बचे 18-20 साल के आँख में जो चोटा सा जर्रा होता है, लेकिन आँख को तबाह कर देता है, मतलब आपके देखते हैं, because आँख में चला गया, आँख में इतना डेमिज कर दिया, फिर लोग फॉरन रिपोर्टिंग करते हैं, लेट कर जाते हैं, वो जो लोहे का जर्रा है, वो आँख में जाके घुल जाता है, जो बहुत ही छोटा सा जर्रा, आँख में जाके घुल और वो आँख को बिलकुल तबाह कर देता है, यह बहुत इंपॉर्टन बात है, वो जो जो जगह है, उसमें आसपस और लोग भी है, तो इसमें इनका जो specific point अप वो यह था कि आँखे जब आप वेल्डिंग करते हैं, आँखे लाल हो जाती हैं, आँखे इसलिए लाल होती हैं, कि आपने protective goggles नहीं पहने होते हैं, वो जो goggles जो dark color की होते हैं, ताकि जो spark उसका है, वो spark की रोशनी आँख पे न जाए, वो spark की रोशनी जब आँख पे जाती है, तो आँख कॉर्णिया को burn कर देती है, यह patients हम आपस आते हैं जिनका कॉर्णिया burn हुआ होता है, तो वो जाहर है कि उनको treatment, अच्छा इस तरह के patients में, अगर आप steroids देते हैं, और बहुत ज़्यादात मिक्दार में steroids देते हैं, तो वो chances यह हैं कि उसकी आँख मजीद खराब हो जाएगी, तो again, तो हमने जिस नए doctor ने बताई है, वो steroids थे तो दुरूस बताई है, यह वो patients हैं, जि अच्छा इसको follow करें, मुबश्र है मुबश्र भावल नगर से, असलाम अलेकूम जी, क्या पूछना चाहेंगे? मुबश्र साब, आप सुन पा रहे हैं, तो please सवाल कीजेगा, अच्छा मेरे ना, अच्छा मेरे ना, पूछना चाहेंगे, तो पूछना चाहेंगे, तो उसका रहा है, अच्छा रॉक्साब, यह बड़े लोगों का होता है concern, के ड्राइ आइज उनके होती हैं काफी, क्या dry eyes के बहुत सारे causes हो सकते हैं, आंकों में कुछ बेमारी होती हैं जो dry eyes कर सकते हैं, कुछ ऐसी tablets होती हैं, जो altijd such toilets घॉनलर्जिक tablets हैं, तो dry eyes कर सकते हैं, और भी tablets हैं जो dry eyes कर सकते एं फिर weather conditions हैं, जैसे भी हाट weather में रहते हैं और आप बाहर जाते हैं, आप sun glasses using करते हैं, तो वो भी dry eye momentary, dry eye cause कर सकती हैं, इसके reasons दो बहुत सारे हैं, असान इसका हल ये है, कि आप अगर एक patient है, जिसके dry eyes है, उसको एक तो किस doctor को दिखा कि को अगर local cause है, जैसे कही दफा जो आँकों का eye lashes का एरी होता है, इसमें inflammation होती है तो वो उसमें अगर कोई reason है, आप उसको treat करेंगे, dry eyes आपकी treat हो जाएंगी, because the primary cause है, dry eye को there is some reason, अगर हम उस reason को treat करेंगे, तो dry eye automatically आप treatment पर जा सकते हैं, डॉक्स अब lens लगाती है, खावतीन, उन वो भी यही शिकायत करते हैं, कि हमारी eyes dry होना शुरू होगे, और अक्सर नहीं है, आपको जब आपको लगता है कि आपने lens पहने हुए है, आपकी eye dry हो रही है, तो आपको कोई lubricating eye drop डालना चाहिए, बहुत सरे lubricating eye drops है, और above all, कोशिश है करें contact lens उस duration में पहने हैं, जिसमें essentially ज़रूरी, जैसे आप तो कि शादी में जाना है, आपने office आना है, तो जाने से पहले आपने contact lens पहने हैं, और जैसे घार आते हैं, first thing should be, कि आप contact lens आपने होता रहें, because जब आपने contact lens कार्णियां पर लगाया होता है, तो कार्णियां को आप यह समझ लिए, इस पर आपने एक चीज लगा दिया, एक bandage लगा दिया कार्णियां के ओपर, so कार्ण इस पर extended wear lens यूज़ करें, बिशक डेली यूज़ करें, लेकिन office या कोई भी काम शादी में जाने से पहले उसको लगाया आपने, और उसके बाद वापसा के उतार दिया, because extra use ना करें उसका, extra use ना करें, उसको बाद में रखते हैं, बात कर रहे हैं, लेकिन जो lens को हम उतार कि उस बाक्स में रख रहे हैं, लेकिन को पहने हैं, यूज़ करें पूरे नहीं पर दो तीन महीने बाद उसके दोबारा पहन रहे होते हैं, एक तो उसकी केर क्या होना है, कितने टाइम में जो लेकिव रहा होना चाहिए? यह बड़ी इंपॉर्टन आपने बात की, मैं खवातिन आती हैं और वो खास्तों पर कलर कॉंटेक्ट लैंस, तो कहते हैं जिए मैंने एक दफ़ा लैंस पहना है उसके बाद मैंने लैंस पहना है मेरी आंग खराब होगी, मैंने पूछे का पहना है जी वो छे मिने पहले मैंन अब यह बिसिकली अगर आप देखा जाए तो यह एक एक्रिलिक सा मिटीरिल होता है जिसका लैंस बना है तो इसके अपनी लाइफ होती है, बहले आप छे मिनों में एक दफ़ा पहने, वो खतम हो जाता है उसकी जो सर्फिस है वो रफ हो जाती है उसके लाइफ है और वो ख होके तो आपके आँखों को डैमेज करेगी जोसा बहुत शुक्रिया साथ मौझू थे